दोस्तों इंडिया में रेडमी की नोट सीरीज़ का जितना क्रेज़ है, मुझे नहीं लगता कि बाकी किसी भी अदर स्मार्टफोन की सीरीज़ का उतना ज़्यादा क्रेज़ होगा। और इस टाइम पर भी दोस्तों रेडमी की नोट 11 सीरीज़ का लोग जो है वो बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन खास करके दोस्तों जो चाइना में रेडमी की नोट 11 सीरीज़ लॉन्च हुई है, जो इंडिया में Xiaomi Xiaomi की ब्रांडिंग के नीचे आने वाली है, उसका लोग ज़्यादा वेट कर रहे हैं। और अगर आप लोग इस सीरीज़ का वेट कर रहे हैं तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है, क्योंकि इंडिया की IMEI data website पर ये दोनों ही फ़ोन दोस्तों लिस्ट हो चुके हैं। और इसके जो Launch date है उसके बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूँ, उसके ऊपर भी एक लीक्स निकल कर आई है, इसी महीने ये लॉन्च होने वाले हैं। Launch date के बारे में भी हम वीडियो में बात करेंगे, स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करेंगे और दोनों मोबाइल के जो डिफरेंसेस है उस उनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो अगर आप लोग इस सीरीज़ के लिए एक्साइटेड है तो वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना, डेफिनेटली आपको ये वीडियो ज़रूर से पसंद आएगा। खैर चलिए सीधा वीडियो अब स्टार्ट करते हैं। तो Xiaomi 11i और Xiaomi 11i Hypercharge ये दोनों ही स्मार्टफोन दोस्तों इसी महीने लॉन्च होने वाले हैं, दिसंबर में ही। और 20 दिसंबर से पहले नहीं, लेकिन 20 दिसंबर के बाद आपको ये इंडिया में दोस्तों 100% देखने को मिल जाएंगे। और अभी एग्जैक्टली Launch date जो है वो एग्जैक्ट Launch date के बारे में तो किसी को पता है नहीं, क्योंकि ऑफिशियली कुछ कंफर्म नहीं हुआ है। लेकिन 20 दिसंबर के अराउंड दोस्तों ये स्मार्टफोन जो है वो इंडिया में दोनों ही लॉन्च होने वाले हैं। तो अब दोनों के डिफरेंसेस के बारे में बात करूं तो Xiaomi 11i में आपको 5000 mAh battery मिलती है 67 वोट की फास्ट चार्जिंग के सपोर्ट के साथ। और जो Xiaomi 11i Hypercharge है उसमें दोस्तों आपको साढ़े चार हज़ार एम एच बैटरी मिलती है, लेकिन साथ में 120 वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। तो ये दो डिफरेंस आपको यहाँ पर बैटरी और चार्जिंग के मामले में देखने को मिलते हैं। बाकी सारी चीज़ें दोस्तों यहाँ पर आपको सेम देखने को मिलती है। चाहे डिस्प्ले की बात करूँ दोनों में सेम है, six point six seven inches की super AMOLED one twenty hertz refresh rate वाली। चिपसेट की बात करूँ तो डायमेंसिटी नाइन ट्वेंटी नाइन ट्वेंटी दोनों में सेम है, परफॉर्मेंस भी दोनों में सेम है। इसके अलावा कैमरास की बात करूँ तो कैमरा भी सेम है, 108 मेगापिक्सल प्लस 8 प्लस 2 मेगापिक्सल ऐसे तीन कैमरे रियर साइड में है और फ्रंट साइड में है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। दोनों में दोस्तों एग्जैक्टली सारे ही स्पेसिफिकेशंस आपको सेम देखने को मिलते हैं। 3.5 mm हेडफोन जैक दोनों में है, ड्यूल स्टीरियो स्पीकर्स भी दोनों में है, एनएफसी का सपोर्ट भी है। अब इंडिया में आएंगे तब होगा या फिर नहीं उसके बारे में नहीं पता है, लेकिन जो भी रेडमी के फ़ोन में फीचर्स होते हैं वो सारे फीचर्स आपको दोनों में सेम देखने को मिलते हैं, सिर्फ बैटरी और फास्ट चार्जिंग को छोड़कर। तो फीचर्स वाइज दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन काफ़ी ज़बरदस्त होने वाले हैं। अब प्राइसिंग की बात करूँ तो जो Xiaomi 11i है, जो चाइना में Redmi Note 11 Pro के नाम से लॉन्च हुआ है, उसकी जो प्राइस है वो चाइना में दोस्तों 18,000 देखने को मिली है। तो इंडिया में उससे 2-3 हज़ार ज़्यादा प्राइस के साथ ही लॉन्च होगा। तो इंडिया में हमें इसकी जो स्टार्टिंग प्राइस है वो 21-22 हज़ार देखने को मिल सकती है। और जो 120 वोट वाला फ़ोन है Xiaomi 11i Hypercharge, उसकी प्राइस हमें इंडिया में दोस्तों 25,000 के अराउंड देखने को मिल सकती है। अब दोनों में डिफरेंसेस सिर्फ चार्जिंग और बैटरी के मामले में ही है। तो यहाँ पर जो वैल्यू फॉर मनी होगा वो दोस्तों Xiaomi 11i ही होगा। 67 वोट का जो चार्जर है वो इनफ हो जाता है, 120 वोट की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो उस चीज़ के लिए आपको 2-3-4 हज़ार एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे।
लेकिन जो वैल्यू फॉर मनी होगा वो Xiaomi 11i होगा, क्योंकि बाकी सारे फीचर्स तो दोनों में सेम ही है और ऊपर से यहाँ पर बैटरी भी आपको ज़्यादा देखने को मिलती है। तो ये है पूरी कहानी दोस्तों Xiaomi 11i और Xiaomi 11i Hypercharge की, यानी कि चाइना की Redmi Note 11 series की। अभी इंडिया में जो Note 11 series आएगी वो पूरी ही डिफरेंट होने वाली है। उसमें शायद दो तीन स्मार्टफोन 5G हो गए और एक एक जो फ़ोन है वो 4G connectivity के साथ आने वाला है। उसके ऊपर भी वीडियोस हमारे चैनल पर आ चुके हैं, आप लोग ज़रूर से चेकआउट कर लेना। फिलहाल आप लोग कमेंट करके बताना कौन से फ़ोन का आप लोग वेट कर रहे हैं, Xiaomi 11i या फिर 120 वोट वाले हाइपर चार्ज स्मार्टफोन का। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। डेली आपको ऐसे ही वीडियोज़ यहाँ पर देखने को मिलते रहेंगे। खैर मिलते हैं अपने अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।